हेलो एवरीवन, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। प्रेगनेंसी का थर्ड ट्राइमेस्टर स्टार्ट होता है तो दोस्तों आपका बेबी धीरे धीरे हेड डाउन करने लगता है और आपकी डिलीवरी भी काफी नजदीक होती है। ऐसे में गर्भवती महिलाओं को क्या करना है, क्या नहीं करना है और किन बातों का सबसे ज्यादा ध्यान रखना है, कौन सी सावधानियां बरतनी है, इस वीडियो में आज आप यही जानने वाले हैं। ये वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। प्रेगनेंसी का कोई भी ट्राइमेस्टर आपका चल रहा है तो भी आपको ये वीडियो पूरा देखना ही है, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। बहुत ही सरल भाषा में मैं आज इस वीडियो में बताने वाली हूँ, समझाने वाली हूँ, तो बिल्कुल भी स्किप ना करें, वीडियो को पूरा जरूर देखें, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। बस छोटी सी गुजारिश रहती है आप लोगों से, वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जरूर कर लेना दोस्तों, आपके एक लाइक से ना हमें बहुत ज्यादा खुशी मिलती है। और चैनल पर पहली बार आए हैं ना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, पास में घंटी को दबाकर ऑल बटन पर प्रेस कर लें, जिससे कि गाइस pregnancy tips से रिलेटेड आपको और वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस प्रेगनेंसी का तीसरा तिमाही यानी कि प्रेगनेंसी का सातवां, आठवां और नौवां महीना स्टार्ट होता है ना, तो एक गर्भवती महिला को बहुत ज्यादा चिंता भी होने लगती है, क्योंकि डिलीवरी का टाइम बहुत ही नजदीक आने लगता है। तो बच्चे को लेकर बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट भी होती है कि हमारा बेबी आएगा, लेकिन साथ ही साथ डिलीवरी की बहुत ज्यादा टेंशन होने लगती है। देखिए क्या होता है कि काफी जो गर्भवती महिलाएं होती हैं, जब डिलीवरी नजदीक आने वाली होती है तो वो सोचती हैं कि पता नहीं हमारी डिलीवरी नॉर्मल हो पाएगी या फिर नहीं हो पाएगी, कैसे होगी, कितना दर्द होगा, पता नहीं ये सब कैसे होगा। तो ऐसा आपको बिल्कुल नहीं सोचना है। मैं आपको क्लियर कर दे रही हूँ दोस्तों, इस बारे में डिलीवरी आपकी भले ही एक हफ्ते में होने वाली हो, लेकिन आपको डिलीवरी से रिलेटेड आपको कोई भी कुछ भी नकारात्मक नहीं सोचना है, सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव सोचना है, अच्छा सोचना है। भूल जाइए दोस्तों कि आपकी डिलीवरी नजदीक है, कैसे होगी, क्या होगी, बिल्कुल भी मत सोचिए, सिर्फ अच्छा सोचिए, ठीक है। तो ये काम आपको करना है, नकारात्मक नहीं सोचना है, ठीक है दोस्तों। आप जानते हैं पॉइंट नंबर टू के बारे में। देखिए प्रेगनेंसी का तीसरा तिमाही जब स्टार्ट हो जाए तो आपको भारी सामान नहीं उठाना है, बिल्कुल भी नहीं उठाना है, ना ही आपको झुकना है। अगर आप एकदम से, जैसे किसी ने बुलाया, फॉर एग्जाम्पल अगर आपको किसी ने बुलाया और आप अचानक से हड़बड़ा के उठेंगी तो इससे पता क्या होता है, आपको दर्द भी हो सकता है पेट में, बच्चे के गले में गर्भनाल फंसने के बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं। तो ये गलती भी आपको नहीं करनी है। गाइस आपको लंबे समय तक बैठे नहीं रहना है, ना ही लंबे समय तक खड़े रहना है। अगर आप हाउस वाइफ हैं, आपके फैमिली में कोई नहीं है, आपको खाना पीना सब कुछ आपको ही मैनेज करना पड़ता है, सब कुछ आप ही करती हैं, तो दोस्तों आप धीरे धीरे आराम से कीजिएगा, ज्यादा कंटिन्यू काम मत कीजिएगा। इससे आपके पैरों में दर्द की समस्या भी हो सकती है, टांगों में दर्द की भी समस्या हो सकती है, कमर में दर्द की समस्या भी हो सकती है। तो ज्यादा खड़े नहीं रहना है आपको कंटिन्यू, और ज्यादा देर तक बैठे भी नहीं रहना है, ठीक है। तो आप आराम से लेट सकती हैं, और थोड़ा बैठ सकती हैं, लेकिन ज़्यादा देर तक खड़े नहीं रहना है और ज़्यादा देर तक बैठे भी नहीं रहना है, ठीक है। तो आप आराम से धीरे धीरे काम करें ताकि आपको दिक्कत ना हो, बेबी को भी दिक्कत ना हो। दोस्तों जब प्रेगनेंसी का तीसरा तिमाही शुरू हो जाए तो आप अपनी डाइट पे बहुत ज़्यादा फोकस करें। बाहर का तो आपको पूरी प्रेगनेंसी खाना ही नहीं है, आपको हेल्दी डाइट लेनी है। और हाँ, कैल्शियम की कमी भी आप आपको नहीं होने देनी है अपनी बॉडी के अंदर। देखिए दूध आपको पीना है, दूध में भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है। देखिए दूध पीने से आपके शिशु की जो हड्डियां होती हैं वो मजबूत होती हैं और आपके अंदर कैल्शियम की कमी नहीं होती। तो दूध आपको दो ग्लास जरूर पीना है। अगर दो ग्लास नहीं पी पा रही हैं तो एक ग्लास आपको पीना ही पीना है। दूध आपको पूरी प्रेगनेंसी में पीना है, ठीक है। बाहर का कुछ नहीं खाना है, भूल जाइए बाहर का खाना। अगर प्रेगनेंसी आपकी चल रही है, कंफर्म हुई है, या फिर फर्स्ट या फिर सेकंड या फिर थर्ड ट्राइमेस्टर स्टार्ट हुआ है, तो भूल जाइए बाहर का खाना। बाहर के खाने से बहुत सारी प्रॉब्लम होती है, ठीक है, पेट संबंधी कई प्रॉब्लम होती है। साथ ही दोस्तों एक बात का और ध्यान रखना है कि आपको तीखा मसालेदार भोजन से भी बचना है। पूरी प्रेगनेंसी आपको परहेज करना है, इन बातों का आपको ध्यान रखना है। चाहे आपकी प्रेगनेंसी का पहला तिमाही चल रहा हो या फिर दूसरा तिमाही चल रहा हो या फिर प्रेगनेंसी का तीसरा यानी कि थर्ड ट्राइमेस्टर चल रहा हो, तो आपको ज्यादा तीखा मसालेदार भोजन नहीं करना है। और गाइस जब भी आप खाना खाएं तो थोड़ा टहल लें ताकि आपका जो पाचन तंत्र है वो एकदम ठीक ठाक रहे, ठीक है। तो टहलना आपको जरूर है और हेल्दी डाइट लेनी है, टेंशन तो आपको बिल्कुल भी नहीं लेनी है। और हाँ, जब आपकी डिलीवरी का समय नजदीक आए तो आपको अपने परिवार वालों के साथ ही रहना है, खुशहाल रहना है और पूरी प्रेगनेंसी हैप्पी रहना है, ठीक है। तो इन्हीं बातों का आपको ध्यान रखना है। टेंशन बिल्कुल भी मत लीजिए। अगर आपकी डिलीवरी नजदीक है ना, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, सब अच्छा होगा। अच्छा सोचेंगी तभी अच्छा होता है, ठीक है। तो अगर हमारी इस वीडियो से अगर आपको थोड़ी सी भी हेल्प मिलती है, ये वीडियो की जानकारी अगर आपको अच्छी लगती है ना, तो कमेंट में जरूर बताइएगा। और हाँ, वीडियो को लाइक नहीं किया तो कर लेना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.